दोस्तों आज बहुत ही खुशी हो रहा है कि आज मैं ये काबिल हो पाया हूँ बात के जए स्मार्ट वेलू से पहले तो मैं एक स्टुडेंट था जो कि 12 पासओट होकर के घर में बैठे थे और घर में बैठने के बाद लोगडाउन भी हुए थे और उस वक्त पजल थे क्या करे क्या नहीं करे कभी समझ नहीं आ रहा था कभी इंजिनियर के बारे में सोच रहे थे कभी कंपीडिशन के बारे में क्योंकि लेकिन एक चीज मैंने देखा कि 18-25 साल में लोग तो केवल फाराम ही बरते है लेकिन उसी समय मैंने कुछ सोचा कि नहीं लाइप में कुछ करना है और उसी हुट बोलते हैं कि भगवान कुछ ना कुछ देता है तो कुछ सोच समझ की देता है और उसी वक्त मनोर्म माइम के द्वारा मुझे स्मार्ट वेल्यू मिला और मैं तही दिल से उन्हें थाइंक्यू कहता हूं और 28 अगस 2020 को मैंने स्मार्ट वेल्यू का फॉर्म बढ़ा था और एक ही चीज सोचे थे दोस्तों कि लाइप में कुछ अलग करना है क्योंकि मेरी ममी एक सरकारी टीचर है और उनके बारे में बता दू मैं ममी को एक चीज देखता था कि सुबा चार बजे उठती अपना खाना पीना बना करके मतलब टाइम टू टाइम रहता था नौकरी में कि समय से पहले पहुँचना है अगर पापा ममी लोग जल्दी जाने नहीं देते थे क्यों क्योंकि घर का एकलोता थे यह सोचते थे कि पता नहीं क्या होगा क्या नहीं होगा लेकिन स्मार्ट वेलू का स्पील 11 कौलिफाई करके और मैंने पापा ममी से पहले गर वाली बात यह कि मैंने पापा ममी से पहले एरो अजे भहिया बहुत मिस्क कर रहें साथ मैं मनॉर्मा मैम और मेरे मम्मी पापा साथी साथ राम भहिया और मेरे जितने भी बिजनेस पार्टनर रहा है चाहे जोरब यह है दे सुरी ये नाम यहां प्यांशुरिक है मेरे जितने भी मैं जिनका नाम नहीं ले पार हूँ सबी लोग आज मेरे को कॉपरेट किये सहीयोग कियें और आज इसी का देन है कि आज देखिए मैं अपने दम पे हुंडाई का और जिसका ओन रोड प्राइस नौ लाक रुपाई जो कर दो हुआ है और बहुत खुशी हो रहे हैं कि मेरे दादी भी आज आई ह Яई और एक ही चीज है कि इस गाली को यूज़ करके आज मेरे हुआ आज मेरे सबी टीम अज सबो को इसी गाली से सभी का गाली भी आएगा दोस्तों यहीरा साथ में बंद है है और कमिटमेंट तो अब लग रही है तो अब बोलिये जो है पहला बार जो है सो मेरा बेटा अच्छा जो है सो एक्षिमेंट किया है गरु की बात है फक्री की बात है वो काम जो है सो महीं नहीं कर पाया अब अब जो परविलर का सपना था वो में नहीं ले पाया अपने जिन्दगी में आज मेरा बेटा जो है सो अब